So what's up guys, कैसे हो आप सब, आप सब को स्वागत है अगें से हमारे चैनल के एक और खतरनाक सी वीडियो में So guys, आज की वीडियो उन लोगों के लिए बहुत ही खास होने वाली है जिनको guys, Conqueror के टाइर से कुछ जादा ही प्यार है या कुछ जादा ही लगाऊ है या guys, उनको Conqueror का Season 7 का चाहिए फ्रेम So guys, आज की वीडियो में यार इतनी easy tips and trick लाया हुना guys आप भी कहोगे भाई, ऐसी वीडियो यार पहले क्यों नहीं देखा मैं So guys, वीडियो का end तक जरूर देखना इस वीडियो में यार कुछ ऐसी tips and trick है guys जो बहुत ही यूटूबर चुपाते हैं लेकिन तुम्हारा भाई तुम्हारे सामने हर्चीज ला देगा और guys, मैं चाहता हूँ आप सब कौन कर रहे पर पहुंच जाओ So guys, अगर वीडियो का end तक देख लेता हूँ तो guys, 100% कहता हूँ guys, लिख के लेलो आप जरूर कौन कर रहे पहुंच जाओगे So guys, वीडियो का end तक जरूर देखना और guys, अगर आप हमारे चैनल पे नियू हो तो guys, चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना So guys, शुरू करते हैं आज की वीडियो को So guys, जो first point है guys, उसमें आपको decide करना है guys So guys, इतना चूज करने के बाद guys, आपको चूज करना है guys, आपको चूज करना है guys, आप कौन सा map अच्छे से खेल पाओगे जैसे वरेंगा हो गया या गोल्डन वूट्स So guys, मैं आपको एक secret चीज बता दू जो कोई YouTuber नहीं बताता So guys, आपको solo में rank push करना चाहिए क्योंकि guys, solo में सिर्फ 2200 पॉइंट चाहिए यार, Conqueror पे जाने के लिए और guys, आप अराम से Conqueror पहुंच जाओगे solo में और guys, most important चीज guys, हम सब गलती ये करते हैं कि हम सब guys, वरेंगा में करते हैं push लेकिन guys, मैं आप सब को ये बता दूँ जो भी Asia के Top Conqueror प्लियर होते हैं guys, आपको सामने में दिखर आओगा बिल्कुल guys, ये Golden Woods खेलते हैं क्यों guys, Golden Woods खेलने का region ये है उसमें guys, बहुती कम real प्लियर आते हैं बलकि उसमें बहुत सबसे जादा आते हैं so guys, आपकी KD भी अच्छे से maintain रहेगी Golden Woods में और guys, आप around से top तक पहुँच जाओगी जिसमें guys, अगर आप Golden Woods में खेलोगे ता आप भाई खुद वोड देखोगे guys, आपका rank सबसे तेजी बढ़ता हुआ so guys, मेरा prefer यही है guys, आप Golden Woods खेलो क्योंगी guys, सारे player जो अच्छे थे player होते हैं वो वरेंगा में try करते Conqueror और जिसकी बज़े से guys, हम सब नहीं पहुच पाते Conqueror पे अगर guys, आप Golden Woods में अगर Conqueror try करोगे तो guys, 100% कहता हूँ guys, लिख के ले लो आप जरूर Conqueror पे पहुच जाओगे So guys, आपको ध्यान रखना है, आप चाहिए Golden Woods खेलो या वरेंगा खेलो आपको ऐसी जगह उतरना है guys, वहाँ पे सिर्फ 2-3 घर हो और guys, वह उस जगह पे एक ना एक गाड़ी हो So guys, इसका एक फायता यह है, क्योंकि guys, वहाँ पे कोई आता नहीं है सब सोचते कम लूट है, वहाँ पे नहीं मिलेगी लेकिन guys, वहाँ पे मतलव भर की गन मिले जाती है So guys, आप अराम से वहाँ गन ले सकते हो और guys, आपके पास गाड़ी रहेगी तो आप दूसरे लोकेशन पे अराम से जा सकते हो So guys, अगर आप rank push करो, तो guys, आपको ध्यान रखना है कि आपको guys, हमेशा अपने साथ एक गाड़ी रखना है So, गाड़ी रखने के बाद guys, आपको हमेशा यार इसमें सारे बंदे खौफ में खेलते हैं बिल्कुल चुप चुप के खेलते हैं तो guys, आपको हमेशा गाड़ी ले जाना है घरो के पास से और guys, अगर वहाँ पर footprint आते हैं तो guys, आप डरो मत आप उतर के अराम से किल कर सकते हो तो guys, rank push के चकर में guys, इतना बंदे डर डर के खेलते हैं कि वो guys, किली नहीं कर पाते तो guys, अभी देखा, मेरे सामने एक बंदा आगे है मैंने आराम से इजली किल कर दिया और guys, यहाँ पर अभी लगबग या दो-तीन स्कॉर्ट को समलो मान के रखी लो तो guys, आपको हमेशा guys, नोक करके guys, बहार नहीं रहना हमेशा guys, आपको कवर में रहना और कोसिस करो guys, आप घर पे रहो और घर पे guys, टॉप रूफ पे रहो, चट के उपर रहो तो guys, चट के उपर रहने से guys, आपको नीचे का सारा व्यू मिल जाएगा और guys, आप अराम से किसी को भी मार सकते So guys, जो second tip है guys, उसमें यह है आपके लिए, अगर guys, आप कहीं उतरते हो, जहाँ पे बहुत सारा घर है तो guys, वहाँ पे आपको खुले में नहीं रुखना, क्योंकि guys, इस बार conqueror के लिए इतनी ज़्यादा fight हो रही है So guys, आप सब के सब camp कर रहें, guys, लगबख हर घर में आपको एक camper मिल जाएगा So guys, देख सकते हो, अभी मैं यहाँ पे हूँ, guys, आपको ऐसी करके guys, हर वक्त आपको घ्यान रखना है आपको हमेशा चट के ऊपर रहना है, क्योंकि guys, यहाँ पे सब करते है, camp और guys, छोटे छोटे घर की वज़े से आप देखो इस घर में भी था और वहाँ पे भी enemy है, guys, लगबख हो यहाँ पे सब घर पे camper है तो guys, आपको अराम से kill करके हमेशा guys, आपको cover में बैठ के खेलना है ताकि guys, आपको कोई और निशाने में न ले ले और guys, हमेशा आपको नज़र रखना footprint पे, क्योंकि guys, यहाँ पे सब camper होते हैं क्योंकि guys, Conqueror के चकर में यार इतना camp होता है, इसलिए guys, आपको खुले में कभी भी नीचे में तो बिल्कुल नहीं घूमना है तो guys, देख सकते हो, यह कैसे लापर होगा, कैसे जा रहा है खुले में घूमके और guys, देखो, अभी मेरा यह सिकार हो जाएगा So guys, देख सकते हो, यहाँ पर इतनी छोटी सी जगह है और इतनी सारी camping हो रही है So guys, आपको हमेशा ध्यान रखना है, camperों से बचना है, main important guys, आपको camperों से बचना है So guys, आपको अराम से जब सब फिनिस हो जाए, आपको अराम से जब फिनिस हो जाए, उसके बाद सब कुछ लूटना है जैसे देखो guys, मेरे को एक enemy मिल चुका है, मैंने उसको head पे दिया है अब मुझे guys, मुझे पता है जो उसकी power कम है So guys, आपको बिल्कुल भी नहीं डड़ना और आपको कर देना rust और guys, वो अभी heal कर रहा होगा, तो guys, आप अराम से जाके उसे मार सकते हो और guys, दूसरा important चीज, guys, मेरा crosshair देख सकते हो बिल्कुल guys, enemy के उपर है, अगर enemy वहां से में को जागता है तो guys, मैं आराम से उसे kill कर सकता हूँ So guys, enemy आया नहीं, तो मैं आराम से उपर जाके उसे kill कर दूँआ So guys, आपको हमेशा ध्यान रखना, अगर आप kill किसी को damage देते हो तो guys, आपको तुरंत rust कर देना है ताकि guys, उसको heal करते करते हैं, आप वहां पर पहुंच जाओ और अराम से crosshair बिल्कुल उसी तरफ निशाने में रखे रहो crosshair ताकि enemy वहां देखे, तो आप अराम से चलते चलते भी मार पाओगे So guys, इस trick का भी अच्छे से ध्यान देना और guys, most important चीज इसमें बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि स्नाइपिंग करते हैं अरे मेरा भाई यार इसमें rank push करना हमें इसनाइपर नहीं बनना So guys, इसमें हमेशा आपको ध्यान रखना है, आप भले इसनाइपिंग करते हो, आप इसनाइपर हो लेकिन guys, आपको हमेशा इसमें आपने साथ दो गन रखना है, ताकि guys, आपके close range में guys, अगर एक गन रिलोड मांग लेती है तो guys, आप तुरांत वहाँ पे दो गन स्विच करके आप अराम से उने kill कर सकते हो तो guys, आपको स्नाइपिंग यूज नहीं करनी, और guys, आपको AR रखना अपने पास हमेशा ताकि guys, रिलोडिंग के टाइम में ज्यादा टाइम खराब ना हो और आप महां पे मरो ना, तो सिद्धा guys, गन स्विच कर सकते हो इस ताइम और आराम से मार सकते हो है नहीं, so guys, चलते है next tip पे, so guys, जो next tip पे है यार होती ज्यादा amazing है, guys, बिल्कुल आपकी केड़ी यार बिल्कुल maintain हो जाएगे, और conqueror पे आप पहुच पाऊगे, so guys, आपको क्या करना है, जहां पर zone हो, और guys, अगर उस side घर हो, तो guys, आपको उसी घर की तरफ गाड़ी ल आजर आ चुके है, so, देखो, मैं एक को finish कर देता हूँ, और guys, अभी तुरंत guys, देखना यहां पर एक और बोट आ जाएगा, so guys, अगर आपको केड़ी maintain रखनी है, तो guys, आपको गाड़ी रखना है अपने पास हमेशा ये चीज़ का तो यहान रखना ही, और guys, अगर zone कहीं उसी तरफ आते रहते हैं, उसी घर की तरफ आते रहते हैं, और guys, उस चीज़ का फायदा उठा के आप enemy को kill कर सकते हो, bot को kill कर सकते हो, so guys, देखा भी मैं यहां पर हूँ, और यहां पर मुझे दो बोट आराम से मिल चुका, और मेरे दो किल आराम से प्यार से मिल गया, दो क So guys, आपको भी ऐसी ध्यान लगना है, आपको बिल्कुल guys, circle के outside में ढूंडने है, bots, क्योंकि guys, आपको caddy में मैं पर रखनी है, conqueror के साथ साथ, और guys, आपकी rating में बिल्कुल minus महीं होगी, so guys, गाडी लेके guys, आपको बिल्कुल भी यार, circle के outside जहां पे घर हो, वहां पे guys, आ वहां पे fight चर ली होगी, और वहां पे आपका minus हो जाएगा, so guys, आपको इंजियार करना है, last का circle घूमते घूमते ही बन जाए, और guys, हमेसे आपको गाडी पर सफर करना है, क्योंकि guys, अगर बाहर घूमोगे तो guys, camper मैंने पहली बताए, आपको आराम से कोई भी मार देगा, so guys, आपको simply रखना है, गाडी, और गाडी से guys, अगर आपके पास कोई footprint आते, तो guys, अगर आप वहां rush कर दोगे न, तो भाई, पहले वो खौफ में होगा, rank post के चकर में, और guys, अराम से उसे पेल दोगे, so guys, आपको hot drop, कभी उसमें से धुवा निकल लो, तब नहीं लूट की अचा, लेकिन guys, car 98 और M24 यार बिल्कुल यूज मत करना, AWM आप यूज कर सकते हो, rank post में, तो guys, इसमें एक ही sort में सब finish हो जाता है, so guys, आपको ध्यान रखना है, AWM यूज कर सकते हो, और guys, जब भी नया drop गिरे, तो guys, new drop को नहीं loot न, आपको अराम से देखना, अगर कही drop पड़ा हुआ हो, या उसमें से धुआ नहीं निकल लाओ, तो आप पहले वहां mark लगा सकते हो, ताकि उसका धुआ जब घताम हुझे, तब वहां पर loot पाओ, so guys, आप most important guys, ये चीज भी बहुत यार, लोग मिस कर देते हैं, so guys, देखो, अभी वहां पर fight चल लिया, मुझे किसी की power कम होगी, और guys, last में जो बचेगा उसकी power तो कम होगी, 100%, क्योंकि guys, दोनों fight कर रहे हैं, दोनों में लड़ाई होगी, तो गोली वह भी कुछ ना कुछ खाएगा, so guys, अभी देखना, यहां पर third party कर रहा हूं, so guys, आपको भी हमेसा, ये chance तो बिलकुल भी miss नहीं कर अगर वहाँ पर fight खतम हो चुका, जब आपको लगे, हाँ भाई, आप वो heal कर रहा होगा, so guys, फटाक से उस time rush कर दो guys, एक या दो bullet में पक का enemy खतम हो जाएगा, क्योंकि guys, उसकी power पहले ही कम होगी fight की विज़े से, so guys, आप अराम सो से kill कर पाओगे, so guys, इस चीज का भी ध् best location क्या है, मितलब guys, बहुत सारे camper यह होते हैं, घास में लेटे रहते हो, भाई, साप, साप के बच्चे यार, इतने खतरनाक होते हैं, भाई, उनसे बचना यार, बहुत ही जादा मुश्किल है, so guys, अगर last circle में guys, अगर आप किसी उचाई वाले जगह पे होना, तो guys, आपक उसे finish कर सकते हो, so guys, आपको देख सकते हो, अभी यहाँ पे उचा तो मुझे कुछ नहीं लगा, लेकिन मुझे टावर लग रहा है, so guys, अगर मैं टावर पे जाओंगा, तो जरूर यार, मैं अराम से सबको किल कर पाऊँगा, so guys, देख लो, मैं आज चुका हूँ सबसे वज़े से, उचाई की एडवांटेश की वज़े से, so guys, देख लो, मेरको एनेमी आराम से स्पोर्ट हो चुका, और वो मेरको ढूंड नहीं पा रहा है, so देखो, boom guys, अब हमारा हो चुका है, winner winner, chicken dinner, क्योंकि guys, मैंने AWM के उसे sort दिया, तो वो जोन से थोड़ा damage हो गया, इ जो जो मैंने बता है, आपको हर चीज अच्छे सा follow करना है, 100% कहता हूँ guys, आप अराम से कौन करना पहुंच जाओगी, so guys, ऐसी ऐसी tips and trick वीडियो देखने के लिए guys, हमारी channel को जरूर से subscribe कर लेना, so guys, मिलते हैं आप से next और amazing वीडियो के साथ, तक तक के लिए, ta-ta, bye-bye, love you